हेलो, क्या आप कुत्ता खरीदने का मन बना रहे हैं? और अगर आप कुत्ता खरीदने जा रहे हैं तो रुकिए, पहले मेरी कुछ बातें सुन लीजिए और फिर डिसाइड कीजिए कि क्या आपका डिसीजन कुत्ता खरीदने का सही है। कुत्ता खरीदने जा रहे हैं आप, एक बार दस बीस हजार तीस हजार खर्च करके एक कुत्ता, एक पपी अपने घर ले आएंगे, क्योंकि आपका भी बहुत मन होता है यूट्यूब की वीडियोस देखकर या गली मोहल्ले में जो छोटे पपीज होते हैं, पपीज बहुत प्यारे लगते हैं और हम उन्हें यदा कदा आते जाते पुचकारते भी रहते हैं या गोद में लेने का भी मन करता है या उनकी हरकतें भी बहुत अच्छी लगती हैं। तो हम कुत्ता तो घर पर ले आएंगे, लेकिन उसके लाने के बाद क्या क्या सोचकर हम वो कुत्ता लेने जाएंगे, इसके पहले कि हम ये एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले आए, कुछ बातें ध्यान में रखें। सबसे पहली बात, दो चीजें। एक तो ये कि आपके पास टाइम होना चाहिए उस कुत्ते को देने के लिए। जिस तरह बचपन में हम अपने बच्चे को सिखाते हैं बोलना, खेलना, कूदना या कुछ भी, इसी तरह से एक पपी भी हमारी ही तरह से उन चीजों को सीखता है जैसा हम उसे सिखाते हैं। और दूसरा, हमारे पास इनफ पैसा होना चाहिए, enough spare money for the dog जिसको हम लाने जा रहे हैं उसके लिए होना चाहिए, क्योंकि कुत्ता भी एक लिविंग बीइंग है और उसे भी वो सब चीजें चाहिए जो हम इंसानों को चाहिए। कुत्ते के लिए खिलौने, कुत्ते के लिए स्पेशल मेडिसिन्स, उनके डॉक्टर्स की फीस, उनके इंजेक्शंस, उनकी वैक्सीनेशन, और फिर उनको मेंटल स्टिमुलेशन के लिए हमारे वक्त के साथ साथ उनके खुद के खेलने के लिए उनके भी स्पेशल टॉयज होते हैं जो कि काफी महंगे मिलते हैं। अब रह गई है बात पहले पॉइंट पर आने की, वक्त। वक्त कैसे देंगे? आपको क्या लगता है आपका घर जो है उसमें आपने कुत्ते को लाकर रख दिया और बस सुबह शाम उसके साथ थोड़ा हेलो हाय कर लिया, सुबह उठकर उसने थोड़ा आपको चाट लिया और आप खुश हो गए, वीडियो बनाकर डाल दी? नो, आपको हर वक्त कुत्ते के साथ बातचीत करनी चाहिए, आते जाते उसे लगना चाहिए कि वो भी एक वैल्यूड मेंबर है, उसकी भी कुछ वैल्यू है उस घर में कि हर आने जाने। आप देखेंगे बहुत सारी वीडियोस के अंदर कुत्ते का बर्थडे भी सेलिब्रेट किया जाता है, घर में पूजा होती है तो भी उसको, होली होती है तो भी उसको टिक्का लगा दिया जाता है, यानी कि उसको हर उस फंक्शन में सम्मिलित किया जाता है, इन्वॉल्व किया जाता है, जो कि उस घर में उसे एक पार्ट समझा जाता है कि ये भी घर का एक पार्ट है। तो एक तो ये बात कि आपको उसे समय देना पड़ेगा उसे सिखाने के लिए, और हाँ, उनको वीकली पंद्रह दिन में या जैसे भी आपका कुत्ता हो उनको नहलाने के लिए भी आपके पास समय होना चाहिए। It is not easy कि आपने कुत्ते को ले, नहला दिया और सुखा दिया, हो गया। कुत्ते को नहलाना काफी पड़पंच का काम होता है। मेरे पास इस वक्त दो कुत्ते हैं और मैंने वो खरीदे नहीं हैं, मैंने वो अडॉप्ट किए हैं। उसकी भी स्टोरी कभी बताऊंगी बाद में। तो कुत्तों के साथ फिर आपका लगाव इतना बढ़ जाएगा कि आप फिर इन चीजें, ये पैसा फिर आपके लिए मायने नहीं रखता, लेकिन वो होना चाहिए उन पर खर्च करने के लिए अगर वो बीमार पड़ते हैं, और उनका ईयरली वैक्सीनेशन भी बहुत जरूरी होता है। तो पहले ये दो चीजें अगर आपके पास हैं, उनको देने के लिए समय और उनको देने, उनके ऊपर लगाने के लिए, उनके ऊपर खर्च करने के लिए खुले दिल से पैसा, तब आप ये डिसीजन ले सकते हैं कि हाँ अब हम एक कुत्ता ले आएंगे। अब उसके बाद की भी कुछ चीजें होती हैं। अगर आप एक फ्लैट में रहते हैं, हाई राइज बिल्डिंग में रहते हैं और आपका फ्लैट छोटा है, इतना ही कि आप लोगों को ही एकोमोडेट करता है, तो बड़ी ब्रीड का कुत्ता ना लाएं। एक तो बड़ी ब्रीड का कुत्ता फंस जैसा जाएगा आपके छोटे से फ्लैट में आकर, चाहे वो करोड़ों का फ्लैट क्यों ना हो, लेकिन जगह तो चाहिए ना बड़े कुत्ते के लिए, उसको घूमने फिरने की भी जगह चाहिए। दूसरा, आप उस कुत्ते को बांध कर ना रखें कि आपके घर में कोई आ गया, आपने कुत्ते को दूसरे कमरे में बंद कर दिया और इधर बैठकर उससे बातें कर रहे हैं और कुत्ता अंदर भौंक भौंक के अपना भी दिमाग खराब कर रहा है और आप भी परेशान हो रहे हैं कि कुत्ता बात क्यों नहीं करने दे रहा। आए हैं मेहमान तो उनको बिठाइए, कुत्ते को भी सोशल बिहेवियर शुरू से ही सिखाइए। जैसे मैंने आपको बोला, आपको स्टार्टिंग में टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा उसके ऊपर कि आपके घर में मेहमान आए हैं तो कुत्ता बचपन में ही उनको थोड़ा सूंघेगा, उन, उसके बाद सूंघ कर थोड़ी देर के बाद वो बैठ जाएगा, नॉर्मल हो जाइए। ऐसा कोई पैनिक होने की या मेहमान को भी पैनिक होने की जरूरत नहीं है। डॉग ट्रेनिंग बहुत जरूरी होती है उसके इनिशियल ईयर्स के अंदर, क्योंकि तब उसको आप ही उसके माँ बाप लगते हैं, वो आपको ही देखकर सीखता है कि आप उसको कैसा बिहेवियर सिखा रहे हैं। दूसरी बात यह है कि अगर आप कुत्ता खरीदने जा रहे हैं तो इस बात की क्या गारंटी है कि वो इंटरनेशनल विनर है या अवार्ड जीते हैं उसने या वो रजिस्टर्ड है। अभी तो देखिए ऐसा हो गया है कि घरों में कोई भी से रॉटवाइलर कुत्ते लेकर आते हैं पेयर, और उनकी जो ऑफस्प्रिंग्स होते हैं उनको दस दस बीस बीस हजार में बेचते हैं। मुझे ये चीज बहुत खराब लगती है कि अभी इंसान, specially young people, young couple इतने बेकार हो गए हैं कि वो खुद से कमा नहीं पा रहे हैं और इन कुत्तों से बच्चे पैदा करवा करवा कर वो बेचकर अपने घर का खर्चा चला रहे हैं। कितने दुख की बात है कि एक जानवर जो आपको इतना प्यार दे रहा है, जो आपको जिंदगी में कहीं नहीं मिलेगा, उसको आपसे कुछ नहीं चाहिए सिवाय दो रोटी के और दो बातों के। आप उस इंसान, उस जानवर का फायदा उठा रहे हैं। आ गया ना इंसान अपनी जात पर, हर किसी को मूर्ख बनाएगा, हर किसी को अपने घर में रखेगा, हर किसी का फायदा उठाएगा। यहाँ तक कि जो उससे बेइंतहा बेशर्त दिल से प्यार कर रहा है उसका भी फायदा उठा रहा है वो, उसके भी बच्चे बेच बेच कर खुद की रोटी मुंह में डाल रहा है वो।
तो एक तो मैंने आपसे कहा कि साइज ध्यान में रखें जब आप कुत्ता लेने जाएं, कुत्ते का साइज और आपके घर का साइज दोनों अकोमोडेट होने चाहिए। दूसरा ये कि कुत्ते बीमार भी होते हैं, उनको लूज मोशन भी लगते हैं, तो क्या वॉमिट भी करते हैं, तो क्या आपके घर में कोई तैयार है कि जब आप एब्सेंट होते हैं घर में तो कुत्ते की इन चीजों को कोई बहुत बिना घिन के, बिना दुखी हुए इन चीजों को साफ कर सके? तो क्योंकि ये सब भी करना पड़ता है। और वीडियो को लंबा ना करते हुए एक आखिरी बात बोलकर वीडियो खत्म करूंगी कि जब आप कोई भी पेट घर पर ले आए, स्पेशली कुत्ता, तब आप भूल जाएं कि आप कुछ दिन के लिए या वीकेंड के लिए बाहर चले जाएंगे घूमने। आप कुत्ते को छोड़कर कहीं नहीं जा पाएंगे, आपका खुद का भी मन नहीं होगा। और अगर आप किसी शेल्टर होम में छोड़कर भी जाते हैं तो आपका कुत्ता आपका इंतजार करता रहेगा। मेरे नोन, मेरे फ्रेंड थे, उनको बहुत जरूरी किसी काम से जाना पड़ा और उन्होंने अपने कुत्ते को किसी शेल्टर होम में छोड़ा, और जब वो आए तो उनका कुत्ता इतना बीमार था, उसको खाने में कुछ गलत चला गया था कि उनके लाख डेढ़ लाख रुपए खर्च होने के बावजूद भी वो अपने कुत्ते को बचा नहीं पाए। तो ये चीजें जरूर ध्यान, ध्यान रखें और इसके बाद ही कुत्ता खरीदने जाएं। Thank you, नमस्कार, फिर मिलेंगे किसी अगली वीडियो में।